पीम मोदी के चहरे पर चुनाब लड़ने वाले उद्दफ ठाकरे को जब बीजेपी ने महराश्टर का मुख्यमंतरी सुईकार नहीं किया तो ठाकरे कॉंग्रेस की गोद में लपक करके बैट गए थे और उद्दफ ठाकरे ने जिस तरीके से भाजपा और लोगों के जन्मत से धोका दे करके महराश्टर की गद्दी पर बैठने का फैसला लिया था उसे ले करके भाजपा ने एक बार फुर से ठाकरे पर जोरदार हमला बुला है BJP के नेता जिस तरीके से उद्दफ ठाकरे के और से धोका देने वाले वाकियों को दोहा रहे हैं उससे साफ तोर पर जाहिर होता है कि भाजपा अब उद्दफ ठाकरे से आरपार की लड़ाई लड़ने के मूड में है महरास्टर में होने वाले चनावाओं को लेकर के बीजेपी पहले ही बिगल फूक चुकी है बीजेपी का फोकस है कि कैसे भी करके जनता के बीच में ये भरोसा दिलाया जाए कि ठाकरे ने ही भारतिय जनता पार्टी को धोका दे करके साल 2019 के विधान सभा चिनाव में शर्टवार के इशारे पर कॉंग्रेस की गोद में बैटने करने डिलिया था जो की साफ तोर पर बाला साहिब ठाकरे के विचारों पर कुठारा घाथ था केंद्री ग्रेहम अंत्रिया मिश्चा ने उद्धर ठाकरे पर जोरदार हमला बोला और उद्धर ठाकरे गुट की तरफ से जिस तरीके से प्रतिक्रिया सामने आई है उससे ये भी पता चल गया कि हमिश्चा का सियासी तीर बिलकुल सटीक जगह पर जाकर के लगा है इस मामले को लेकर के हम विस्तार से दरसल समझने की कोशिस करेंगे आपसे आग रहे है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और देखते रहे ये मुद्धा गरम है किंद्रे ग्रिह मंत्री अमिश्चा ने महरास्टर में एक रैली के दोरान उद्धर ठाकरे गुट की शिफसेना पर जोड़दार हमला बुला है अमिश्चा ने ठाकरे पर 2019 में महरास्टर विदानसबा चुनाव के बाद मुख्य मंत्री पत के लिए रास्टरवादी कॉंग्रेस पार्टी और कॉंग्रेस से हाथ मिलाकर भाजपा को धोका देने का गंभीर आरूप लगाया नरेंद्र मोदी सरकार के 9 साल पूरे होने पर उपलक्ष में दरसल भाजपा के संपर का भ्यान के तहट नांदेड में एक रैली को संबोदित करते हुए किंद्री ग्रही मंत्रिया में शाहने का कि भाजपा ने पिछले साल ठाकरे के नितरत वाली M.B.A. सरकार को नहीं गि 19 के चुनाब से पहले ठाकरे से बातचीत की थी कि अगर N.D.A. विजय हुआ तो फर्णवीस फिर से महरास्टर के मुख्यमंत्री होंगे इस पर उद्व ठाकरे ने सहमती जताई थी हलाकि चुनाब परडायम के बार ठाकरे ने अपना वादा तोड़ दिया और कॉंग्रेस N.C.P. की गोद में बैट गए अमिशा ने का कि मुख्यमंत्री एकनाशन्दे के नितरत वाली शिफसेना को अपना धनुष और तीर वापस मिल चुका है और ये तै हो चुका है कि असली शिफसेना कौन है उन्होंने का कि मुद्द ठाकरे को चुनाथी देता हूँ कि वो त तीन तलाक की प्रथा को समाप्त करने आयोध्या में राम मंदर, निर्मार, समान, नागरिक, सहिता और मुसल्मानों के लिए आरकशल पर सहमत है या फर नहीं इस पर अपना रुक इस पुस्ट करें हमेशा ने ठाकरे पर निशाना साथ ते हुए का कि आप दो पत्थरों प वैक्सीन दे रहे थे तब उद्दफ ठाकरे कारियालाय तक नहीं गए, कोविन-19 महामारी के दौरान कारियालाय नहीं जाने के लिए ठाकरे की आलोचना का सामना दरसल करना पड़ा था और लगतार इस वाक्यों को लेकरके उद्दफ ठाकरे को पानी पी-पी करके कोशा ज नहीं सकता, केंदरी ग्रहिमंत्री हमिश रहा के उद्दफ ठाकरे पर हमले के तुरंत बाद, अब उद्दफ ठाकरे गुट के नेता संजे राउत का बयान आया है, या फिर यू कहें की प्रतिक्रिया उनकी सामने आई है। संजर राउत ने कहा कि हमिश शाह के 20 मिनट के भाशन में उन्होंने लगबग 7 मिनट तक उद्दफठाकरे पर हमला बोला जो कि ये साबित करता है कि मातोश्री का दबदबा अभी भी कायम है दरसल नांदेर में एक रैली को संबोदित करते हुए हमिश शाहने शिवस जियना के नेता उद्फठाकरे पर हमला बोला था अमिश शाहने थाकरे पर निशाना साथ थे हुए का कि आप दो नाओं पर एक साथ खड़े नहीं हो सकते या तो आप हिंदुतّों के साथ में खड़े हो ये या फिर हिंदुत्यों के खिलाप आप राज्य के सामने बेनकाब हो जाएंगे अमिश शाह के बयान पर संजराउत ने का कि नांदेड में अमिश शाह के 20 मिनट के भाशर में 7 मिनट तक उन्होंने उद्दफ ठाकरे पर ही बोला है इसका मतलब है कि भारतिय जनिता पार्टी खुद अमिश शाह जो की किंद्री ग्रे मंत्री हैं वो उद्दफ ठाकरे से डरे हुए है शिफसेना पार्टी तोड़ दी गई और देश द्रोईयों को नाम और चिन्न दे दिये गए इसके बाद भी उनके दीब्मकों में ठाकरे और शिफसेना का डर दिखाई दे रहा है ये डर अच्छा है ये संजराउतने का हाथ अमेश रहा ने ठाकरे को तीन तलाक आयोध्या, राममंदर, निर्माल, सम्मान, नागरिक साहिता और मुसल्मानों के आरक्षर पर अपना रुक इस पष्ट करने के लिए चुनौती दी है इसके साथ उन्होंने भाजपा को धोका देने का भी गंबीर आरूप लगाया है अमेश रहा ने का कि मुक्हमंतरी एकनाश शिंदे के नितरत वाली शिवसेना को अपना चनावचिन मिल चुका है और ये भी तैह हो चुका है कि अब महरास्टर में बाला साइब ठाकरे की असली शिवसेना कौन सी है अब यहाँ पर समझने बाली बात या है कि हमिश शहा ने जो जो जोरदार हमला बोला है उदफठाकरे पर जो तीर सही जगह पर जाकर के बिलकुल सटीक ठिकाने पर लगा है वो संजराओत की प्रतकरिया से समझ में आता है संजराओत साफ तोर पर ये कह रहा है कि जिस तरीके से उन्होंने उदफठाकरे का जिक्र किया 20 मिनट के भाशन में तकरीबन 7 मिनट तक तो ऐसे में ये प्रतीत होता है कि भाजपा को उदफठाकरे का डर सता रहा है 2019 के विधान सवाचनाव और लोकसवाचनाव में भी हार का डर सता रहा है तो जो 7 मिनट तक अमिश शाहा ने उदफठाकरे पर निशाना साधा इसकी एक ये नई इंटरपेटेशन दरसल संजराओत की तरफ से निकाली जा रही है तो ऐसे मैं उदफठाकरे से लेकर के संजराओत तक और भी हमाम जो नेता है बड़े बड़े कदाबर नेता उदफठाकरे गुटके मोदी को देविंदर फण नभीस को एकनाशिंदे को भारती जनता पार्टी को पानी पीपी करके कोसते रहते हैं क्या 24 घंटे में जो जादातर घंटों तक ये सोचते रहते हैं कि आखरकार भाजपा को कैसे लपेटे में लिया जाए उनके उपर कैसे हमला बोले जाए तो इस हिसाब से क्या उदफठाकरे संजराओत और उदफठाकरे गुटके तमाम नेता भाजपा से डरे हुए हैं क्या वो भाजपा की मीतियों से खौफ खा रहे हैं उन्हें महरास्ट में होने वाले लोगसबा चनाव और विधान सबा चनाव में अपनी जमाना जब्त होने का डर सता रहा है क्योंकि संजराओत के हिसाब से तो यही है कि अगर कोई भी नेता एक दूसरे नेता पर हमला ब रही हैं भाजपा लगातार लोगों के बीच में यह संदेश देने की कोशिस कर रही है कि जिस तरीके से मोदी के चहरे पर प्रधान मंत्री नरंदर मोदी के नाम पर महरास्ट में वोट मांगने बाले उद्धर ठाकरे को जब भाजपा ने कुरसी का ओफर नहीं दिया और ओफर क्यों भी करें क्योंकि चुनाब से पहले ही यह सारा डिसक्रशन हो चुका था कि महरास्ट के अगले मुख्यमंत्री देवेंद्र फर्णबीस ही बनेंगे अगर नेशनल डेमोक्रेटिक आलाइंस यानि की एंडिये सप्ता पर काविज होता है तो तो उस समय उद्धर ठाकरे की तरफ से और जिसे भाज़पा साफ तोर पर असुईकार कर देती है और वो शारत पवार और कॉंग्रेस की गोद में जाकर के बैट जाते हैं जैसा कि अमिश्चा की तरफ से आरोप लगाए गया और इस आरोप से बुरी तरही के से उद्धर ठाकरे गुट के नेत संज राउद भिलबला उठे हैं वहराल इस मामले पर आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट करके जरूब बताए जल्द बलूगा किसे दूसरे वड़ अपडिट के साथ में अगर आप लोग चैनल पर ना है तो पर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें सैड़ बरे बैल आकन को भी प्रेस कर लें ताकि जैसे ही मैं कोई नए वीडियो रिलीज करूं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको लगे